इस editorial में हम बात करने वाले हैं कि क्या कोरोना वायरस की टेस्टिंग को हम बाय चॉइस बना सकते हैं कि भाई जो व्यक्ति अपनी चॉइस से कोरोना वायरस की टेस्टिंग करवाना चाहता है तो वह आए और अपना टेस्ट करवा ले। क्या ऐसा प्रैक्टिकली संभव है? इसी की चर्चा हम इस editorial में करने वाले हैं, टेस्ट बाय चॉइस, कि कोरोना वायरस का परीक्षण व्यक्ति की चुनाव के आधार पर, चॉइस के आधार पर। तो उसी से संबंधित हम इस editorial में बात करेंगे। India needs a more nuanced approach to COVID nineteen testing. अब क्या मतलब हुआ इसका कि भाई ये जो कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग इंडिया में जारी है, इस टेस्टिंग के लिए इंडिया को ज़रूरत है, क्या ज़रूरत है? अ मोर न्यूआंस्ड अप्रोच। देखो अप्रोच का मतलब होता है दृष्टिकोण, न्यूआंस्ड, न्यूआंस्ड अप्रोच का मतलब क्या हुआ? न्यूआंस्ड का मतलब होता है सूक्ष्म भेद से परिपूर्ण, यानी कि एक ऐसा दृष्टिकोण जिसमें आप बहुत ही सूक्ष्म चीज़ों का ध्यान रखते हो, एक ऐसा दृष्टिकोण जिसमें आप बारीकियों पर गौर फरमाते हो, तो उस दृष्टिकोण को हम कहेंगे न्यूआंस्ड अप्रोच। का मतलब है बारीकियों का ध्यान रखना, सूक्ष्मता का ध्यान रखना। तो कुल मिलाकर कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग जो इंडिया में जारी है, भारत को ज़रूरत है कि भारत एक बहुत ही सूक्ष्म अंतरों को पहचानते हुए एक अलग ही दृष्टिकोण कोविड नाइन्टीन के प्रति अपनाए। आगे देखते हैं। ऑन September फोर क्या देखने को मिला हमें? चार सितंबर की अगर हम बात करें तो इंडिया क्रॉस्ड, अब देखो ये कॉमा से कॉमा तक लिखी हुई है ना जो बात, ये क्या है? एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। अब इस एडिशनल इन्फॉर्मेशन को हम बाद में देखते हैं, डायरेक्ट आते हैं। On September four, thirteen days after crossing three million on August twenty. अब देखो क्या हुआ कि चार सितंबर को हमें क्या देखने को मिला, थर्टीन डेज, तेरह दिनों के बाद, after crossing three million on August twenty two, यानी कि अगस्त बाईस को हमें क्या देखने को मिला था, तीन मिलियन कोरोना वायरस के केस भारत क्रॉस कर चुका था। और चार सितंबर को हमें क्या देखने को मिला, India crossed four million novel corona virus cases. Novel का मतलब होता है नया, ये जो कोरोना वायरस है ना बिल्कुल नया है हम सभी के लिए, तो उसके आगे हम नोवल का प्रयोग करते हैं, नोवल कोरोना वायरस केसेस। चार सितंबर के आंकड़े ये कहते हैं कि भारत में चार मिलियन से ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस सामने आ चुके हैं। और तीन मिलियन कब हो चुके थे? बाईस अगस्त को हो चुके थे तीन मिलियन। अब देख लो बाईस अगस्त से चार सितंबर कितने दिन हैं, इन दिनों के भीतर एक मिलियन नए केसेस सामने आ गए। एक मिलियन का मतलब है दस लाख नए केसेस सामने आ गए। आगे देखते हैं। ऑन सैटरडे, शनिवार की अगर हम बात करें, The fresh cases reported surpassed China's total recorded cases 90,070 so far. So far का मतलब होता है अब तक। कि शनिवार की अगर हम बात करें, ये जो बीता शनिवार है ना, इस शनिवार की अगर हम बात करें तो फ्रेश केसेस रिपोर्टेड कि जितने भी कोरोना वायरस के नए केस रिपोर्ट किए गए भारत में, उनकी संख्या ज़्यादा थी। सरपास का मतलब होता है आगे निकल जाना, है ना, ज़्यादा हो जाना। चाइना's टोटल रिकॉर्डेड केसेस कि भाई चाइना के टोटल रिकॉर्डेड केसेस कितने हैं अब तक, 90,000 है। इन टोटल 90,000 केसेस से ज़्यादा केसेस हमें देखने को मिले कब, शनिवार को। भारत में जो फ्रेश केस रिपोर्ट किए गए ना, उनकी संख्या ज़्यादा थी। ये editorial बात कहना चाह रहा है। आगे देखते हैं, ऑन संडे क्या देखने को मिला हमें रविवार को, इंडिया सरपास्ड ब्राजील। अब देखो सरपास्ड का मतलब मैंने क्या हुआ, किसी से बेहतर हो जाना, किसी से आगे हो जाना, किसी से ज़्यादा हो जाना। India surpassed Brazil to record the second highest number of cases in the world. देखो अभी तक कोरोना वायरस के मामले में भारत का स्थान चल रहा था तीसरा, अमेरिका, ब्राज़ील और उसके बाद में चल रहा था भारत का नंबर। अब भारत जो है ना दूसरे नंबर पे आ गया है और ब्राज़ील चला गया है तीसरे नंबर पर। India surpassed Brazil to report the second highest number of cases in the world, यानी कि भारत ब्राज़ील को हराते हुए, भारत ब्राज़ील को पीछे छोड़ते हुए पूरे विश्व में कोरोना वायरस के केसेस के मामले में दूसरे नंबर पे आ गया है। सिंस अगस्त, अगस्त से अगर हम बात करें, India has been reporting, India has been reporting, Bharat जो है लगातार रिपोर्ट कर रहा है। किस चीज़ की रिपोर्ट कर रहा है? The highest number of cases each day. अगस्त से हमें भारत में क्या देखने को मिल रहा है, प्रत्येक दिन भारत में जो है सर्वाधिक कोरोना वायरस के केसेस दर्ज किए जा रहे हैं। Which has been steadily, steadily का मतलब होता है धीरे धीरे, लगातार, which has been steadily increasing, कि भाई कोरोना वायरस के जो केसेस है लगातार और धीरे धीरे भारत में जो है बढ़ते ही जा रहे हैं। From over 50,000 in the last week of July, जुलाई का जो लास्ट वीक था उसमें कोरोना वायरस के केसेस हमारे सामने आए थे 50,000, टू ओवर 50,000, 50,000 से भी ज़्यादा केसेस हमारे सामने आए थे लास्ट वीक, है ना, जुलाई के लास्ट वीक में। To over 60,000 in the first week of August, अगस्त के पहले सप्ताह में 60,000 से ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस हमारे सामने आए। कुल मिला के editorial बताना चाह रहा है कि कोरोना वायरस की गहनता, कि भाई कोरोना वायरस जो है ना लगातार जो है धीरे धीरे बढ़ ही रहा है, कि भाई 50,000 से भी ज़्यादा केसेस हमारे सामने आए जुलाई के लास्ट वीक में, 60,000 से भी ज़्यादा केसेस हमारे सामने आए अगस्त के फर्स्ट वीक में। इसके बाद में over 70,000 in the fourth week, अगस्त के चौथे सप्ताह में 70,000 से भी ज़्यादा केसेस हमारे सामने आए कोरोना वायरस के। इसके बाद देखते हैं Before jumping to over 80,000 cases in September. अब देख लो September ये जो है एक तरीके से अभी कितना हुआ है, एक सप्ताह भी, एक सप्ताह हुआ है ठीक तरीके से September को पूरा, और September के इस एक सप्ताह के भीतर भीतर ही हमें कितने देखने को मिले, अस्सी हज़ार से भी ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस हमें देखने को मिले। तो देख रहे हो पचास हज़ार, सत्तर, साठ, सत्तर, और अब ये September माह में, September माह के फर्स्ट वीक में हमें देखने को मिले हैं अस्सी हज़ार से भी ज़्यादा कोरोना वायरस के केसेस। दो, यद्यपि the number of test done each day has been over one million for the past week. पिछले सप्ताह की अगर हम बात करें तो कोरोना वायरस की जो टेस्टिंग की गई वह एक मिलियन से भी ज़्यादा लोगों की की गई। वन मिलियन का मतलब होता है दस लाख। दो, the number of test done each day, कि प्रत्येक दिन कोरोना वायरस की जो टेस्टिंग की जा रही है, कोरोना वायरस के जो रोगी है ना उनकी पहचान करने के लिए प्रत्येक दिन जो परीक्षण किया जा रहा है ना वो क्या रहा है, has been over one million for the past week. पिछले सप्ताह के लिए हम बात करें तो वन मिलियन रहा है वो। The test positivity rate nationally is still high at seven point seven percent, कि अगर हम राष्ट्रीय रूप से, मतलब भारत की जो एक तरीके से राष्ट्रीय कोरोना वायरस पॉजिटिविटी रेट की अगर हम बात करें तो वो कितनी आ रही है, अभी भी सेवन पॉइंट सेवन परसेंट बनी हुई है, यानी कि अभी भी पॉजिटिविटी रेट जो है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है। इंडिकेटिंग, ये दिखाते हुए, ये प्रदर्शित करते हुए कि भाई जो कोरोना वायरस की जो पॉजिटिविटी रेट है वो अभी भी हाई है, वो क्या इंडिकेट करती है, that testing has to be ramped up. इस शब्द को याद कर लेना, रैंप अप को, है ना, ये लगभग रोज ही प्रयोग किया जा रहा है the Hindu editorial के द्वारा। रैंप अप का मतलब होता है किसी भी चीज़ को इंक्रीज करना, कई बार इसका प्रयोग करता है, इसका फेवरेट वर्ड है the Hindu editorial का, रैंप अप। रैंप अप का मतलब होता है किसी चीज़ को इंक्रीज करना, किसी चीज़ को और ज़्यादा बढ़ा देना। तो ये जो कोरोना वायरस की हाई पॉजिटिविटी रेट है ये इंडिकेट करती है हमें, ये बताती है, क्या बताती है, टेस्टिंग हैज़ टू बी। अब देखो ये हैज़ टू आया है ना, हैज़ टू का मतलब होता है किसी काम की अनिवार्यता है, ऐसा किया जाना बहुत ही ज़रूरी है। I have to go, she has to come, कि भाई उसे आना ज़रूरी है, मेरा जाना ज़रूरी है, है ना, कि भाई मुझे जाना है। तो एक अनिवार्यता जब दिखानी होती है ना तब हैज़ टू का प्रयोग करते हैं। तो क्या editorial कहना चाह रहा है, इंडिकेटिंग कि भाई ये जो कोरोना वायरस की हाई पॉजिटिविटी रेट है ये दर्शाती है, ये इंडिकेट करती है कि जो कोरोना वायरस की टेस्टिंग भारत में चल रही है इसको और ज़्यादा बढ़ाया जाना है, इसको और ज़्यादा बढ़ाया जाना ज़रूरी है। आगे देखते हैं। दो, यद्यपि the testing done each day by many states has been growing, कि भाई जो परीक्षण किया जा रहा है ना प्रत्येक दिन, testing done each day by many states, कि विभिन्न राज्यों द्वारा जो डेली कोरोना वायरस की टेस्टिंग की जा रही है वह लगातार बढ़ रही है, यानी कि प्रत्येक राज्य लगातार कोरोना वायरस की टेस्टिंग को बढ़ा रहा है, हैज़ बीन ग्रोइंग, लगातार बढ़ रही है। Nearly fifty percent of them are रैपिड एंटीजन, ठीक है, कोरोना वायरस की टेस्टिंग की जा रही है, लेकिन जो विभिन्न राज्य हैं ना भारत के, वे किस टेस्ट को अपना रहे हैं? कोरोना वायरस के, कोरोना वायरस का जो टेस्ट किया जा रहा है वो कौन सा टेस्ट है? 50% of them are rapid antigen. Rapid का मतलब होता है शीघ्र, एंटीजन देखो दो चीज़ें होती हैं, एक होता है एंटीजन, दूसरा होता है एंटीबॉडी। एंटीजन का मतलब होता है ऐसे हानिकारक तत्व, है ना, एक ऐसे हानिकारक पदार्थ जो आपकी बॉडी में प्रवेश करते हैं, उनको बोलते हैं एंटीजन। जैसे वायरस है, क्या है वायरस? एक एंटीजन है जो कि आपकी बॉडी में प्रवेश करता है और आपको हानि पहुंचाता है। दूसरी चीज़ होती है एंटीबॉडी। एंटीबॉडी का क्या काम होता है कि जो एंटीजन आपके शरीर में आते हैं उनको रोकना, उनके खिलाफ लड़ाई लड़ना, उनको बोलते हैं एंटीबॉडी। तो एंटीबॉडी क्या है? आपके शरीर में निर्मित होती है और एंटीजन के खिलाफ आपको सुरक्षा प्रदान करती है, वो काम होता है एंटीबॉडी का। तो रैपिड एंटीजन टेस्ट है, मतलब फटाफट हो जाता है टेस्ट, है ना। इसके माध्यम से एंटीजन का पता लगाया जाता है कि भाई कोई वायरस व्यक्ति के शरीर में घुस तो नहीं गया। तो 50% के लगभग जो भारत के राज्य हैं वे कोरोना वायरस के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट का सहारा ले रहे हैं। Of only about 50 to 60% sensitivity. अब देखो ये जो रैपिड एंटीजन टेस्ट है ना, ये क्या है, मतलब इतना एक्यूरेट नहीं है, बिल्कुल सटीक पता नहीं चलता इससे। 50 टू 60% सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी का मतलब होता है संवेदनशीलता, कि भाई लगभग ये मानो 50 से 60% जो नतीजे आते हैं ना इस टेस्ट के, वो एक्यूरेट होते हैं, मतलब इतना ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है ये टेस्ट। अनफॉर्चुनेटली, दुर्भाग्य से, मैनी ऑफ द इन्फेक्टेड, अब देखो मैंने ये यहाँ से और यहाँ तक की पढ़ेंगे हम इसे, ये क्या है, कॉमा टू कॉमा है, एडिशनल जानकारी है ना, इसको पढ़ेंगे हम, सीधे यहाँ आ सकते हो आप। Unfortunately many of the infected are not being diagnosed. दुर्भाग्य से, अनफॉर्चुनेटली यानी दुर्भाग्य से, many of the infected, infected का मतलब है संक्रमित, कि भाई दुर्भाग्य से काफ़ी सारे लोग जो कि संक्रमित हैं आर नॉट बीइंग डायग्नोज्ड, उनको डायग्नोस नहीं किया जा रहा है। डायग्नोस का मतलब होता है एक तरीके से रोग को पहचानना, उसको बोला जाता है डायग्नोस। डायग्नोस का मतलब होता है कि जब आपका परीक्षण किया जाता है और आपको कोई बीमारी है या नहीं उसका पता लगाया जाता है, उसको कहा जाता है डायग्नोस। तो एडिटोरियल ये कहना चाह रहा है कि भाई दुर्भाग्य से काफ़ी सारे व्यक्ति जो कि संक्रमित हैं उनको डायग्नोस ही नहीं किया जा रहा है। अब देखते हैं अनफॉर्चुनेटली के बाद में ये जो लिखा हुआ है ना, with no repeat testing of negative cases. वर्तमान में हमें क्या देखने को मिल रहा है कि भाई जो व्यक्ति नेगेटिव केस आया ना जिस व्यक्ति का, उसकी रिपीट टेस्टिंग नहीं की जा रही, उसको दोबारा से टेस्ट नहीं किया जा रहा है। एक बार अगर नेगेटिव आ गया तो उसको हमने भूल ही गए, उसको छोड़ ही दिया। तो with no repeat testing of negative cases and only a small percentage of people with symptoms but negative results being validated with a R T P C R. अब देखो ये जो आर टी पी सी आर है ये भी एक टेस्ट है जो कि कोरोना वायरस के लिए किया जाता है। यह थोड़ा बेहतर टेस्ट है रैपिड एंटीजन से। एक तो टेस्ट हो गया रैपिड एंटीजन, रैपिड एंटीजन से थोड़ा बेहतर टेस्ट है कौन सा, R T P C R.
लेकिन हर व्यक्ति के लिए हम R T P C R उपलब्ध नहीं करा सकते। क्यों? क्योंकि हमारा जो हेल्थ स्ट्रक्चर है इतना मजबूत नहीं है कि प्रत्येक व्यक्ति आ जाए और हर व्यक्ति जो है एक तरीके से मन मर्जी तरीके से अगर उसको R T P C R test चाहिए तो कंडक्ट करा ले। आगे देखते हैं। तो with no repeat testing of negative cases, कि भाई जो भी नेगेटिव केसेस हमारे सामने आ रहे हैं उनकी रिपीट टेस्टिंग नहीं की जा रही, उनका दोबारा परीक्षण नहीं किया जा रहा है। And only a small percentage of people, और काफ़ी सारे लोग जिनमें सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं उनकी बहुत थोड़े से लोगों की, है ना, जैसे हो सकता है कि व्यक्ति का टेस्ट जो है नेगेटिव आया लेकिन उसमें कोरोना वायरस के सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, उनको प्रमाणित किया जा रहा है, बीइंग वैलिडेटेड। किसी भी चीज़ को वैलिडेट करने का मतलब होता है उसकी पुष्टि करना, उस चीज़ को सत्यापित करना, being validated with a R T P C R. तो काफ़ी सारे राज्य जो है ना R T P C R test के लिए कह रहे हैं सिर्फ कुछ ही लोगों को, यानी कि कुछ लोग जो कि नेगेटिव रिजल्ट में आए कोरोना वायरस की टेस्टिंग के दौरान और उनको जो है टेस्टिंग के लिए R T P C R testing के लिए कहा जा रहा है, लेकिन बहुत कम है ऐसे लोग, ये editorial कहना चाह रहा है। आगे देखते हैं। The I C M R's latest advisory, the I C M R's latest advisory provides for testing on demand to ensure higher levels of testing. The I C M R, Indian Council of Medical Research की जो नवीनतम गाइडलाइंस है, है ना, जो उन, उसके द्वारा जो सलाह दी गई है, जो एडवाइस दी गई है, प्रोवाइड फॉर, वो क्या कहती है? Provide for testing on demand to ensure. भाई देखो आई सी एम आर ने तो कहा है, उसने आई सी एम आर ने इस बात की सलाह दी है, इस बात की जो है गाइडलाइंस दी है कि हमें क्या किया जाना चाहिए, टेस्टिंग ऑन डिमांड, कि भाई हमें सुनिश्चित करना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति अगर अपनी टेस्टिंग कराना चाहता है, यानी कि किसी भी व्यक्ति की डिमांड है कि मैं अपनी टेस्टिंग कराना चाहता हूँ, तो हमें उपलब्ध कराना चाहिए टेस्टिंग टू इंश्योर, ताकि ये सुनिश्चित कर सकें हम हायर लेवल्स ऑफ टेस्टिंग, कि भाई टेस्टिंग के ऊंचे स्तर को सुनिश्चित करने के लिए आई सी एम आर के अनुसार ये ज़रूरी है कि कोरोना वायरस की टेस्टिंग ऑन डिमांड उपलब्ध कराई जाए। वाइल जबकि रैंपिंग अप, रैंप अप का मैंने आपको मतलब बताया, इंक्रीज करना, किसी चीज़ को और ज़्यादा बढ़ा देना। While ramping up testing is needed, क्या मतलब हुआ इसका कि ठीक है, जबकि एक और अगर हम बात करें तो कोरोना वायरस की टेस्टिंग जो है उसे बढ़ाया जाना जरूरी है। Testing on demand by anyone might not be the correct approach to adopt. लेकिन editorial कहता है कि ये जो टेस्ट ऑन डिमांड की बात कर रहे हैं ना, कि कोई भी व्यक्ति आए और डिमांड करे और उसकी टेस्टिंग करें हम, तो ये जो टेस्ट ऑन डिमांड की बात की जा रही है ना बाय एनी वन की, किसी भी व्यक्ति द्वारा अगर कोई भी व्यक्ति आता है और वो अपनी कोरोना वायरस की टेस्टिंग कराना चाहता है तो हम जो है उसको उपलब्ध कराएं। माइट नॉट बी, माइट यहाँ पे आया संभवतया। देखो मे और माइट दोनों का प्रयोग करते हैं हम किसके लिए, संभावना दिखाने के लिए। मे का प्रयोग करते हैं हम जब ज़्यादा संभावना दिखानी हो, माइट का प्रयोग करते हैं हम जब थोड़ी कम संभावना की बात करनी हो। तो editorial कहना चाहता है कि शायद संभवतया ये एक उचित अप्रोच नहीं है, might not be the correct approach to adopt. To adopt मतलब अपनाने के लिए, अडॉप्ट यानी होता है अपनाना। editorial कहना चाहता है कि भाई भारत का जो हेल्थ स्ट्रक्चर है ना, भारत का जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि जो मेडिकल एक तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इतना मजबूत नहीं है कि आप हर व्यक्ति आया और अपनी जो है एक तरीके से डिमा-, डिमांड करता है कि भाई मुझे भी टेस्टिंग करानी है, मुझे भी टेस्टिंग करानी है। तो इतनी हमारे पास अभी सुविधाएं नहीं है और यह सही अप्रोच भी नहीं है। ये editorial कहना चाहता है कि भाई testing on demand by anyone might not be the correct approach to adopt, कि भाई dema-, testing on demand by anyone कि किसी भी व्यक्ति की डिमांड के आधार पर टेस्ट करना शायद उचित अप्रोच अपनाने के लिए नहीं हो सकती है। द आईसीएमआर कि भाई ये जो Indian Council of Medical Research है इज थ्योरेटिकली, थ्योरेटिकली का मतलब क्या होता है भाई, दो चीज़ें होती हैं, एक तो होती है सैद्धांतिक रूप से बात करना, एक होती है प्रैक्टिकली बात करना। तो एक तरीके से सैद्धांतिक रूप से आईसीएमआर ये कहना चाहता है is making India's 1.3 billion people, कि भारत के 1.3 बिलियन जो लोग हैं वे एलिजिबल हैं, एलिजिबल मतलब योग्य हैं फॉर अ टेस्ट। भाई अगर आईसीएमआर की अगर हम माने तो आईसीएमआर तो ये कहना चाहता है कि भारत की जो पूरी की पूरी जनसंख्या है ना, वह सारी की सारी जनसंख्या ही टेस्ट के योग्य है और इस जनसंख्या में से कोई भी व्यक्ति अपना टेस्ट कराना चाहता है तो वह आए और अपना टेस्ट कराए। तो आईसीएमआर तो ये कहना चाह रहा है ना। तो थ्योरेटिकली तो ये बात सही लगती है, लेकिन क्या प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल है? इवन, इवन मतलब जबकि, इवन व्हेन है ना, जबकि when there is no capacity to undertake. अब देखो अंडरटेक का मतलब होता है जिम्मा लेना, जिम्मेदारी उठाना। Is there is no capacity to undertake this, editorial यही कहना चाह रहा है कि भाई हमारे पास इतनी क्षमता ही नहीं है, हम इस योग्य ही नहीं है कि इस हम जो है ये कर पाएँ। भाई प्रैक्टिकली सैद्धांतिक रूप से आईसीएमआर ने कह दिया कि भाई जो भी व्यक्ति टेस्ट कराना चाहे वो करा सकता है, लेकिन even when there is no capacity, हमारे पास क्षमता ही नहीं है टू अंडरटेक दिस, कि हम इस चीज़ की जिम्मेदारी ले सकें, कि हम इस बात की जिम्मेदारी ले सकें कि हाँ हम किसी भी व्यक्ति का टेस्ट करने में सक्षम हैं। While it is a welcome measure, measure का मतलब होता है उपाय। While it is a welcome measure, ठीक है, आईसीएमआर ने जो बात कही है बहुत ही अच्छी बात कही है कि भाई हमें जो है टेस्टिंग ऑन डिमांड उपलब्ध कराई जानी चाहिए। यह जो है उपाय जो आईसीएमआर ने सुझाया है बहुत ही स्वागतपूर्ण उपाय है, स्पेशली इन द प्राइवेट सेक्टर, है ना, कि खासकर प्राइवेट क्षेत्र की अगर हम बात करें तो वहाँ पर ये जो एक तरीके से प्रत्येक व्यक्ति की ऑन डिमांड अप्रोच की बात की गई ना, तो प्राइवेट क्षेत्र है वहाँ पर व्यक्ति जो है एक तरीके से पर्याप्त उनके पास पैसे हो सकते हैं, पर्याप्त इंफ्रास्ट्रक्चर हो सकता है, तो वहाँ इस अप्रोच को अपनाया जा सकता है। It is a welcome measure specially खास करके in the private sector. The general fear about infection, क्या editorial बात करता है कि द जनरल फियर, कि भाई एक सामान्य भय जो लोगों में है अबाउट इन्फेक्शन, संक्रमण के बारे में, माइट रिजल्ट, उसका परिणाम हो सकता है इन डाइवर्टिंग। डाइवर्ट का मतलब क्या होता है, एक तरीके से मार्ग से भटक जाना, उसको बोलते हैं diverting. Diverting some of the government stretched health resources. Health resources का मतलब हो गया स्वास्थ्य संसाधन। स्ट्रेच्ड, यहाँ पे स्ट्रेच्ड का मतलब है, स्ट्रेच्ड हेल्थ रिसोर्सेज का मतलब है कि भारत के जो स्वास्थ्य से संबंधित संसाधन है वे पहले से ही स्ट्रेच्ड हालत में, स्ट्रेच्ड हालत में है मतलब दबाव की हालत में है, है ना, बहुत ही ज़्यादा दबाव की हालत में है, तो वो है स्ट्रेच्ड हेल्थ रिसोर्सेज का मतलब है बहुत ही ज़्यादा तनाव की हालत में है। तो editorial कहना चाह रहा है कि भारत के सीमित स्वास्थ्य संसाधन जो पहले से ही अंडर प्रेशर हैं, अगर आप ये अप्लाई करते हो नियम कि प्रत्येक व्यक्ति on demand corona virus test करा सकता है, तो ये जो पहले से ही दबाव में है ना भारत का हेल्थ, हेल्थ रिसोर्सेज, वो और ज़्यादा दबाव में आ जाएंगे। ये editorial कहना चाह रहा है कि हमारा हो सकता है कि हमारा जो मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है ना वो कोलैप्स कर जाए, वो गिर जाए, वो ढह जाए। तो ये editorial कहना चाह रहा है कि लेकिन जो जनरल फियर है इन्फेक्शन को लेकर, माइट रिजल्ट, उसका परिणाम क्या हो सकता है कि भाई सरकार के, भाई प्रत्येक व्यक्ति में डर फैला हुआ है कि भाई मुझे भी हो सकता है, मुझे भी हो सकता है, और अगर हमने ऑन डिमांड उपलब्ध करा दिया तो लोगों में ये जो भय बैठा हुआ है ना कि कोरोना वायरस का, तो हो सकता है लोग बाग टूट पड़े अपनी जांच कराने के लिए कि भाई फ्री में जांच हो रही है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, है ना। और कोई भी व्यक्ति अगर ऐसा करेगा तो उसके माध्यम से क्या हो सकता है कि हमारे जो स्वास्थ्य संसाधन है उन पर बहुत ज़्यादा दबाव पड़ सकता है। इफ़ इट हैज़ टू, अगर हमारा जो स्वास्थ्य ढांचा है, हमारे जो हेल्थ रिसोर्सेज हैं, if it has to test those who do not, अगर हमें उन लोगों को भी टेस्ट करना पड़ा, अब यहाँ पे हैज़ टू आया, वही मैंने बताया था ना अनिवार्यता दिखाने के लिए कि अगर ऐसा करना पड़ा, if it has to test those who do not on the face of it, देखो ध्यान देना, on the face of it का मतलब होता है ऊपरी तौर पर, है ना, ऊपरी तौर पर अपेरेंटली, है ना, कि भाई जो ऊपरी तौर पर अगर हम देखें तो जिनमें कोरोना वायरस के बिल्कुल भी लक्षण नजर नहीं आ रहे, उनकी भी अगर हम टेस्टिंग पे जो है करते हैं तो हमारा जो स्वास्थ्य ढांचा है वह बहुत बुरी तरीके से चपेट में आ सकता है। रिक्वायर अ टेस्ट, है ना, if it has to test those who do not on the face of it require a test, कि अगर हमारे हेल्थ संसाधनों को उन लोगों को भी टेस्ट करना पड़ा जो कि ऊपरी तौर पर जिनको टेस्ट की ज़रूरत नहीं है, उन लोगों को भी अगर हमें टेस्ट की ज़रूरत करनी पड़ी तो हमारा ये जो स्वास्थ्य ढांचा है ये बहुत ही ज-, बुरी तरीके से चपेट में आ सकता है। With states not validating the negative result, with states कि भाई जो विभिन्न राज्य हैं, नॉट वैलिडेटिंग, वैलिडेट का मतलब होता है एक तरीके से विद स्टेट्स नॉट वैलिडेटिंग, वैलिडेट का मतलब है एक तरीके से सत्यापित करना, किसी भी चीज़ को प्रमाणित करना। With states not validating the negative results from rapid antigen test with R T P C R, कि भाई कई सारे राज्य हैं जो इस चीज़ की मंजूरी नहीं दे रहे हैं ना, इस चीज़ की पुष्टि नहीं कर रहे हैं, with not validating the negative results from rapid antigen test with R T P C R, कि भाई कोरोना वायरस का किसी व्यक्ति के लिए रैपिड एंटीजन टेस्ट किया गया, किसी व्यक्ति का कोरोना वायरस का रैपिड एंटीजन टेस्ट किया गया और उस टेस्ट में उस व्यक्ति का रिजल्ट आया क्या, नेगेटिव। तो कई सारे राज्य हैं जो इस नेगेटिव रिजल्ट आने के बाद में उसे R T P C R test के लिए रिकमेंड नहीं करते हैं। Non directed test on demand, देखो नॉन डायरेक्टेड क्या मतलब होता है, नॉन डायरेक्टेड का, डायरेक्टेड का मतलब होता है निर्देशित, नॉन डायरेक्टेड यानी गैर निर्देशित, कि भाई आपको ऐसा निर्देश नहीं दिया गया, non directed test on demand, ठीक है। अब राज्य ने आपका रैपिड एंटीजन टेस्ट किया, उसमें आप नेगेटिव आए और आपको राज्य ने मना कर दिया कि आपको R T P C R test की जरूरत नहीं है, लेकिन आपने मना कर देने के बावजूद भी, है ना, कि भाई आपको निर्देश नहीं दिए गए हैं कि आप R T P C R test conduct करो, उसके बावजूद भी अगर हम ऑन डिमांड टेस्ट आयोजित कराते हैं ना, non directed test on demand might help, तो उसके द्वारा क्या हो सकता है, might help more in increasing the number of test done each day. उसके माध्यम से क्या हो सकता है कि भाई नंबर ऑफ टेस्ट जो टेस्टिंग कर रहे हैं ना उनकी संख्या बढ़ सकती है, might help more in increasing the number of test done each day, कि भाई प्रत्येक दिन कोरोना वायरस की जो टेस्टिंग की जा रही है उसकी संख्या में बढ़ोतरी हो सकती है। एंड हैंस, और इसका परिणाम क्या हो सकता है, एंड हैंस इन रिड्यूसिंग, कम करना द टेस्ट पॉजिटिविटी रेट. और क्या हो सकता है कि भाई जब ज़्यादा टेस्टिंग होगी तो जो है पॉजिटिव पॉजिटिविटी रेट में भी कमी आएगी, और उसके माध्यम से क्या होगा, अर्ली डिटेक्शन एंड कंटेनमेंट, कि भाई हमें जो है डिटेक्शन का मतलब होता है पता लगाना, कंटेनमेंट का मतलब होता है नियंत्रण, कि कोरोना वायरस का जल्दी पता लगाने में और नियंत्रण करने में भी जो है हमें मदद मिल सकती है। एडिटोरियल फाइनली बात करता है कि द फोकस, कि द फोकस, हमारा ध्यान जो है must remain on, focus on है ना, फोकस के साथ में हम ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं कि भाई जो हमारा ध्यान है वह केंद्रित रहना चाहिए। किस चीज़ पर केंद्रित रहना चाहिए, ऑन डायग्नोसिंग। डायग्नोस का मतलब मैंने आपको बताया रोग को पहचानना। The most probable cases, most probable cases का मतलब है कि भाई ऐसे केसेस जिनकी संभावना बहुत ज़्यादा है। लिस्टेड आउट, लिस्ट आउट का मतलब क्या होता है, एक सूची निर्मित करना बाय द ICMR।
Those with symptoms और हाई एट रिस्क, कि भाई ऐसे व्यक्ति जिनमें सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं कोरोना वायरस के, या फिर जिनमें जिनमें जो बहुत ही ज़्यादा रिस्क जोन में नज़र आ रहे हैं ना, कि भाई जो जिन जो हाई रिस्क जोन में है या फिर जिनमें बहुत ही ज़्यादा सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, ऐसे लोगों की जो सूची आईसीएमआर ने तैयार की है, उन्हीं लोगों की टेस्टिंग पे, उन्हीं लोगों के उन्हीं लोगों को डायग्नोस करने पर हमारा ध्यान केंद्रित होना चाहिए। ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि सबसे पहले हमें उन लोगों की टेस्टिंग करनी चाहिए जो लोग जिन लोगों में संभावना बहुत ज़्यादा है कोरोना वायरस का, मतलब टेस्टिंग पॉजिटिव रिजल्ट आने की। तो the focus must remain on diagnosing the most probable cases, कि भाई जो मोस्ट प्रोबेबल केस हैं कोरोना वायरस के उनको पहचानने पर हमारा ध्यान केंद्रित होना चाहिए। और मोस्ट प्रोबेबल आईसीएमआर के द्वारा जो जारी किए गए ना कि भाई जिनमें सिम्टम्स नजर आ रहे हैं या फिर जो हाई रिस्क जोन में नजर आ रहे हैं। Since many of those infected, कि भाई काफ़ी सारे लोग यानी कि जो भी इन्फेक्टेड हैं, जो भी संक्रमित हैं कोरोना वायरस से, उनमें ज़्यादातर जो लोग हैं ना हैव माइल्ड और नो सिम्टम्स, उनमें या तो मध्यम दर्जे के सं, संकेत नजर आ रहे हैं या फिर नो सिम्टम्स नजर आ रहे हैं। कि many of those affected have mild और नो सिम्टम्स, कि भाई ज़्यादातर कोरोना वायरस के जो इन्फेक्टेड लोग हैं या तो उनमें कोई सिम्टम्स ही नज़र नहीं आ रहे या फिर उनमें हल्के सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं, माइल्ड सिम्टम्स नज़र आ रहे हैं। Test on demand might be particularly helpful. अब देखो एडिटोरियल क्या कहता है कि ये जो ऑन डिमांड टेस्ट की हम बात कर रहे हैं ना, संभवतया माइट बी पर्टिकुलरली खास करके सहायक हो सकता है इन डिटेक्टिंग, पता लगाने में, in detecting cases that might otherwise have been missed. Editorial कहता है कि भाई हो सकता है गलती से कुछ ऐसे केसेस हमसे छूट गए हों जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्क जोन में थे व्यक्ति और उनकी टेस्टिंग नहीं हो पाई, तो हो सकता है उन लोगों की टेस्टिंग करने में हमें मदद मिल सकती है। किससे? टेस्ट ऑन डिमांड से। लेकिन एडिटोरियल क्या कहता है, बट सच अ स्ट्रेटजी, लेकिन इस तरह की जो स्ट्रेटजी है, इस तरह की जो नीति है, शुड बी रेस्ट्रिक्टेड। रेस्ट्रिक्टेड का मतलब क्या होता है? लिमिट कर देना किसी चीज़ को, है ना, किसी चीज़ को रेस्ट्रिक्ट कर देना का मतलब है उसकी लिमिट निर्धारित कर देना, उसकी सीमा निर्धारित कर देना। टू क्लस्टर्स, क्लस्टर्स का मतलब होता है ग्रुप, समूह, झुंड, है ना, तो उस ग्रुप को या समूह को हम बोलते हैं क्लस्टर। एडिटोरियल कहता है कि भाई जो टेस्टिंग ऑन डिमांड है ना, वह सीमित होनी चाहिए, वह रेस्ट्रिक्टेड होनी चाहिए। किन क्षेत्रों तक? भाई ऐसे लोग जो कि ग्रुप्स में हैं। हॉट स्पॉट, हॉट स्पॉट का मतलब क्या होता है? हॉट स्पॉट का मतलब होता है एक तरीके से ऐसा क्षेत्र जो कि बहुत ही ज़्यादा हलचल से भरा हुआ क्षेत्र है, जहां हमें लगता है कि कोरोना वायरस के होने की बहुत ज़्यादा संभावना है, उसको कहेंगे हम हॉट स्पॉट, है ना, बिल्कुल एकदम आप कह सकते हो कि बिल्कुल एकदम जो रेड जोन की हालत में है। And containment zone, containment zone का मतलब है नियंत्रण क्षेत्र, है ना, कंटेनमेंट जोन का मतलब है नियंत्रण क्षेत्र, यानी कि ऐसे क्षेत्र जो कि बहुत ही ज़्यादा मात्रा में कोरोना वायरस की चपेट में है, जहाँ पे कोरोना वायरस को रोकने के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास किए जा रहे हैं, वो है कंटेनमेंट जोन।
है ना। बिसाइड्स का मतलब है के अलावा, डेंस अर्बन एरियाज, डेंस का मतलब क्या होता है, घना, कि भाई जो घने शहरी क्षेत्र है। कुल मिला के एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई अगर हम टेस्टिंग ऑन डिमांड को अप्लाई करना चाहते हैं तो टेस्टिंग ऑन डिमांड अप्लाई की जानी चाहिए क्लस्टर्स में, कुछ ग्रुप्स में, कुछ हॉटस्पॉट क्षेत्र में, कंटेनमेंट जोन्स में। इसके अलावा कुछ शहरी क्षेत्र जो कि घनी आबादी वाले हैं, वहाँ पर अगर हम इस स्ट्रेटजी को अप्लाई करें तो बात समझ में आती है ना। वहाँ पर हम अगर हम इस स्ट्रेटजी को अप्लाई करें, कौन सी स्ट्रेटजी, कि वहाँ पर अगर हम टेस्टिंग ऑन डिमांड करें तो ये जो है बात समझ में आती है, है ना। तो besides dense, besides dense urban areas with anticipate, देखो एंटिसिपेट का मतलब क्या होता है, एंटिसिपेट का मतलब होता है अनुमान, अंदाजा, एंटिसिपेटेड हाई ट्रांसमिशन, कि भाई जहां पर इस बात का अनुमान है, जहां पर हमें ऐसा लगता है उन उन अर्बन क्षेत्र में जहां पर हमें ऐसा लगता है, ऐसी संभावना नज़र आती है, ऐसा अंदाज़ा हमें नज़र आता है कि भाई ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन का मतलब है संचरण, कि भाई इन क्षेत्रों में हाई ट्रांसमिशन हो सकता है, कोरोना वायरस का जो संचरण है इन अर्बन क्षेत्र में अगर ज़्यादा हो सकता है। In the unlock phase, in the unlock phase का मतलब है कि भाई जब कोरोना वायरस को ये एक तरीके से हमने जो लॉकडाउन लगाया था, लॉकडाउन लगाने के बाद में ये जो हमने अनलॉकिंग की जो प्रक्रिया शुरू की ना, तो इस अनलॉकिंग की प्रक्रिया की शुरुआत के दौरान कुछ ऐसे क्षेत्र हो सकते हैं अर्बन क्षेत्र के जहां पर कोरोना वायरस के ज़्यादा मरीज होने की संभावना बनती है, तो वहां पर अगर हम चाहें तो corona virus on demand testing रख सकते हैं। एल्स, अन्यथा स्टेट्स माइट बी फोर्स्ड, अन्यथा जो विभिन्न राज्य हैं उनको इस बात के लिए फोर्स किया जा सकता है to use their discretionary power. Discretionary का मतलब होता है स्वविवेक का प्रयोग करना। डिस्क्रिशनरी पावर का मतलब होता है ऐसी पावर, ए, आपकी ऐसी ताकत जिसमें आप अपने विवेक का इस्तेमाल करते हो, आप अपने विवेक के आधार पर निर्णय लेते हो। तो एडिटोरियल कहना है कि भाई राज्यों को इस बात के लिए फोर्स किया जा सकता है कि राज्य जो है अपने हिसाब से डिसाइड करें टू डिनाई टेस्ट, कि भाई अगर राज्य जो है, डिनाई का मतलब है इनकार करना, मना करना, to deny test for people not exhibit, exhibit का मतलब है प्रदर्शित करना, सिम्टम्स और इन लो रिस्क कैटेगरीज। तो राज्यों के ऊपर हम छोड़ सकते हैं, राज्यों को हम इस बात का जो है फोर्स कर सकते हैं कि राज्य भाई अपने हिसाब से जो है डिसाइड कर सकते हैं कि किन लोगों की टेस्टिंग नहीं करनी है। हो सकता है कि भाई नॉट एग्जिबिटिंग सिम्टम्स, कि भाई कोई लोग हैं जिन्हों जो कि कोरोना वायरस के सिम्टम्स को नहीं दिखा रहे हैं तो उनकी टेस्टिंग नहीं करनी है, यह हम राज्यों के ऊपर छोड़ सकते हैं। या फिर ऐसे व्यक्ति जो लो रिस्क कैटेगरी में आते हैं उनकी टेस्टिंग अगर कोई राज्य नहीं करना चाहता है तो ये फैसला हमें राज्य के विवेक पर छोड़ देना चाहिए।
और selectively charge for testing to pay for procurement. Procurement का मतलब होता है जुटाना, उपलब्ध कराना। और अगर कोई राज्य जो है कोई थोड़ा बहुत कुछ चार्ज करना चाहता है, कुछ पैसा वसूलना चाहता है, कुछ फीस लेना चाहता है टेस्टिंग के लिए, to pay for procurement of testing kits and to avoid more pressure on the testing infrastructure, कि भाई ये जो हमारा कोरोना वायरस का टेस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है, कोरोना वायरस को लेकर टेस्टिंग करने का ये जो हमारा आधारभूत ढांचा है, इस पर ज़्यादा दबाव न आ जाए, इस ज़्यादा दबाव से बचने के लिए और जो व्यक्ति कोरोना वायरस के लिए टेस्टिंग भी कराना चाहता है उसे टेस्टिंग किट प्रोक्योरमेंट, उसे टेस्टिंग किट उपलब्ध कराने के लिए अगर कुछ राज्य चाहें तो थोड़ा बहुत जो है कुछ चार्ज अप्लाई कर सकते हैं। तो यह हमें राज्यों के विवेक पर छोड़ देना चाहिए। There is also the possibility, इस बात की भी संभावना बनती है of an over reliance. Over reliance का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा निर्भर हो जाना, रिलायंस का मतलब है निर्भर हो जा, निर्भरता, निर्भर, निर्भर हो जाना। इस बात की भी संभावना, संभावना नजर आती है। There is also the possibility of an over reliance on antigen testing. क्या मतलब है एंटीजन टेस्टिंग का? वही है ना कि एंटीजन का मतलब हो गया ये जो बाहर से आना वाला वायरस है आपके शरीर पर। There is also the possibility of an over reliance on antigen testing to cope with. Cope with का मतलब होता है सामना करना, जूझना, मुकाबला करना, निकट, निपटना। ध्यान देना, कॉमन एरर में इसका प्रश्न पूछा जाता है कई बार, इसको कॉप अप विथ कहते हैं, है ना। तो कॉप अप विथ जो है ना वो गलत है, हमें कॉमन एरर में या फिर फिल इन द ब्लैंक्स में दिया जाता है cope up with. Cope up with नहीं होता, अप लगाने की जरूरत नहीं है, बीच में कॉप विथ होता है सीधा। कॉप विथ का मतलब होता है किसी चीज़ का सामना करना, मुकाबला करना, जूझना। तो इस बात की भी संभावना बनती है of an over reliance on antigen testing to cope with the growing demand for testing. Growing demand for, तो editorial क्या कहना चाहता है कि इस बात की भी संभावना है कि भाई बहुत ही ज़्यादा निर्भरता बढ़ जाए किस चीज़ पर, ऑन एंटीजन टेस्टिंग, कि भाई एंटीजन टेस्टिंग पर बहुत ही ज़्यादा निर्भर बढ़ जाए, टू कॉप विथ, सामना करने के लिए ग्रोइंग डिमांड फॉर टेस्टिंग, कि भाई टेस्टिंग की जो लगातार डिमांड बढ़ती जा रही है, इस लगातार बढ़ती हुई डिमांड से निपटने के लिए, इस लगातार बढ़ती हुई डिमांड से जूझने के लिए एंटीजन जो टेस्टिंग है उस पर हमारी निर्भरता जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकती है। इसलिए editorial फाइनली हमें सलाह देता है कि ए मोर न्यूआंस्ड, न्यूआंस्ड का मतलब मैंने आपको बताया, अप्रोच का मतलब है दृष्टिकोण, कि ऐसा दृष्टिकोण जिसमें बारीकियों को समझा जाए, सूक्ष्मता को अंतर के साथ पहचाना जाए, वास्तव में देखा जाए कि हाँ इसको ज़रूरत है टेस्टिंग की, इसको ज़रूरत नहीं है ना, उसमें एक भेद करना ज़रूरी है। इसलिए हमें एक ऐसा दृष्टिकोण अपनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। A more nuanced approach to testing guidelines, कि भाई कोरोना वायरस की टेस्टिंग के लिए जो भी गाइडलाइंस जारी किए गए हैं उन गाइडलाइंस को फॉलो करने के लिए हमें एक बहुत ही ज़्यादा न्यूआंस्ड अप्रोच की ज़रूरत है, इज़ देयरफॉर नेसेसरी। इसलिए ऐसी न्यूआंस्ड अप्रोच जो है ज़रूरी है जिसमें बारीकियों के साथ चीज़ों को समझा जाए और वास्तव में पहचाना जाए कि हाँ इस व्यक्ति को टेस्टिंग की ज़रूरत है और इस व्यक्ति को टेस्टिंग की ज़रूरत नहीं है।